सभी फूलों के बल्बों में से Amaryllis को खिलाना सबसे आसान है। यह घर के अंदर या बाहर और समय की एक विस्तारित अवधि में पूरा किया जा सकता है। Hello Friends, good evening. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि Amaryllis के बल्ब को किस तरीके से हम grow कर सकते हैं, कैसे स्टोर कर सकते हैं और Amaryllis के पौधे की देखभाल कैसे की जा सकती है। सबसे पहले बल्ब के आधार और जड़ों को कुछ घंटों के लिए गुनगुने पानी में रखा जाना चाहिए। याद रखें, यदि आप बल्ब को प्राप्त करने के तुरंत बाद नहीं लगा सकते हैं तो उन्हें ठंडे तापमान पर 4 से 10 डिग्री सेल्सियस के बीच स्टोर करें। आप पौष्टिक एक बहुत ही अच्छी पॉटिंग कंपोस्ट में बल्ब को लगाएँ। पॉटिंग कंपोस्ट में ऊपर तक बल्ब रोपें और सावधान रहें कि जड़ों को नुकसान न पहुंचे। रोपण के बाद जगह में बल्ब को सुरक्षित रूप से स्थापित करने के लिए मिट्टी को मजबूती से दबाएं। अब सीधे प्रकाश के साथ एक गर्म जगह में पॉट यानी वो बल्ब रखें, क्योंकि उपजी के विकास के लिए गर्मी आवश्यक होती है अच्छी जर्मिनेशन के लिए और बहुत जल्दी इसमें इसके नई नई शाखाएं निकलें, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम इसे किसी गर्म जगह पे रखें। तने के दिखाई देने तक पौधों को धीरे-धीरे पानी देना चाहिए और फिर जैसे ही कली और पत्ते दिखाई देने लगे तब पौधे को धीरे-धीरे अधिक पानी दें। बल्ब सामान्य नियम के रूप में 7 से 10 सप्ताह में फूल आने लगते हैं, यानी कि बल्ब जो है अच्छे तरीके से grow हो जाते हैं। यह एक एवरग्रीन वार्षिक पौधा है और इसे सरवाइव करने के लिए ज़्यादा प्रकाश या पानी की आवश्यकता नहीं होती है। और ऐसा माना जाता है कि एक बल्ब अगर सही से रखा जाए तो वह 75 साल तक फूल दे सकता है। और सबसे खास बात, कुछ ही सालों में एक बल्ब से दर्जनों बल्ब तैयार किए जाते हैं। फ्रेंड्स, ये Amaryllis का ही प्लांट है, मेरा पुराना प्लांट है। मैं इसको ऊपर से कट कर दूंगी। सिर्फ एक ही प्लांट लगाया था मैंने और उससे 3 बल्ब तैयार हो गए हैं। देखो, इसको यदि मैं अलग करूं, अलग करके लगाऊं तो नया बल्ब ये फिर नए जोड़े में तैयार हो जाएगा, लेकिन मैं इन दोनों को दो अलग-अलग पॉट में लगाऊंगी। वैसे सबसे आसान ऑनलाइन मंगवा सकते हैं आप इसे, या पास के किसी नर्सरी से ले सकते हैं। 100 रुपीज़ तक में ये प्लांट आपको मिल जाते हैं। फ्रेंड्स, Amaryllis के जो पौधे, जो फ्लावर्स होते हैं वो देखने में बहुत ही खूबसूरत होते हैं। जितने भी बल्ब वाले आपके पास पौधे हैं उनमें ज़्यादा पानी कभी भी नहीं डलना चाहिए, वरना फंगस लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि इनके बल्ब में नीचे पानी स्टोर रहता है, कुछ फ्लैशी सा रहता है जिससे पानी स्टोर रहता है। ये जो मिट्टी मैंने तैयार किया है इसमें वर्मी कंपोस्ट और garden सॉइल को मिलाया है।
वैसे आप कोई भी साधारण किचन gardening के लिए यूज़ होने वाले सॉइल का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें आपको अच्छी ड्रेनेज और एरिएशन का ध्यान रखना है। इसमें garden soil 30 percent, river sand thirty percent और वर्मी कंपोस्ट 40 परसेंट के हिसाब से आप ले सकते हैं। गमला सेलेक्ट करते समय साइज़ का विशेष ध्यान रखें। अगर एक बल्ब लगा रहे हैं तो 6 से 8 इंच तक का गमला सही रहेगा। फ्रेंड्स, ये 6 इंच का गमला है, मैं एक में एक ही बल्ब लगाऊँगी। नया बल्ब लगाने का सही समय अक्टूबर नवंबर में होता है। इस समय आप लगाए गए बल्ब से दिसंबर जनवरी में अच्छे फूल ले सकते हैं, लेकिन अभी भी यदि आप इसको बल्ब को लगाते हैं तो आने वाले सिक्स वीक्स में ये आपको फ्लावरिंग करना स्टार्ट कर देगा। लगातार फूल पाने के लिए आप 10 से 15 दिन के गैप पर भी बल्ब लगा सकते हैं, फिर वो वैसे ही फ्रीक्वेंट में आपको फ्लावरिंग स्टार्ट कर देगा। जब आप नया बल्ब लगाते हैं तो अक्सर इसमें डायरेक्ट कली ही निकल आती है। यही पत्तियाँ बाद में, पत्तियाँ थोड़ी बाद में आती हैं और फूल पहले, इसलिए इसको Naked Lady भी कहते हैं। यही बिना पत्तियों के सिर्फ फूल आना। गमले में होल करने तथा उस पर कंकड़ आदि लगाना ना भूलें कभी भी। इसको फ्रेंड्स मैंने कट कर लिया है। पॉटिंग सॉइल से पूरा इसको बीच में रख करके मैं पूरे पॉटिंग सॉइल से इसे भर दूंगी। अगर 6 से 8 इंच वाला गमला लिया है तो उसमें एक बल्ब थोड़ा या मिट्टी हटाकर लगा दें। लगाते समय ध्यान रखें कि जड़ वाला हिस्सा नीचे रखें और मिट्टी के चारों तरफ से कवर कर दें। पर ध्यान रहे कि बल्ब का 25 से 30 प्रतिशत हिस्सा मिट्टी से ऊपर रहे। फ्रेंड्स, जैसा मैंने लगाया है इसी तरीके से आप लगाओ, कभी भी बल्ब बर्बाद नहीं होंगे और ये बहुत ही अच्छा चलेगा। पहली बार पानी देते समय इसे पूरा पानी दे, भर दे। जब एक्स्ट्रा पानी होल से निकल जाए तो गमले को किसी ब्राइट जगह पर, जहां पर इनडायरेक्ट और अच्छी सनलाइट आती हो, ऐसे जगह पे रख दें। मिट्टी अगर सूख नहीं रही तो शुरू से ज़्यादा पानी ना दें जब तक कि 2-3 नई पत्तियां ना आ जाए। फ्रेंड्स, आपको हमेशा अपने हर प्लांट पर इस बात का ध्यान रखना होगा। ये जानकारी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप चैनल को Like, Share और subscribe.